Now, what does Bheem Rav Ambedkar believe? However, Dr. Bheem Rav Ambedkar proves such an interpretation to be wrong. Dr. Bheem Rav इस बात से सहमत नहीं है. शायद आपको मालूम होगा कि Dr. Bheem Rav Ambedkar हिंदू व्यवस्था से बहुत दुखी थे और अपने जीवन के आखरी दिनों में उन्होंने बहुत धरम को अपना लिया था, हिंदूईजम छोड़ दिया था, हिंदूईजम में जो कास्ट की व आपको मालूम होगा कि Dr. Bheem Rav Ambedkar बिल्कुल इस से बहुत आपको अपना लिया था, हिंदूईजम के हैं, वो ये मानते हैं कि शूद्रों को छूने से मनूने कहीं मना नहीं किया है, और शूद्र जाती के लोगों को छूआ जा सकता है, वो अचूत नहीं है, ये बात मनू ने कहीं नहीं कही है, कि शूद्रों को नहीं चूना है, लेकिन भीमराव Ambedkar बिल्कुल इस से विरुद, इसके विपरीत बात करते हैं, और वो ये कहते हैं, कि जो बात मनू समृती में मनू ने कही है, वो बात सोशल रिफोर्मर्स मिसिंटिप्रेट करते हैं, क्या कहते हैं भीमराव Ambedkar, आए जानते हैं, he says that मनू never intended untouchables to be a part of Hindu society, भीमराव Ambedkar तो ये कहते हैं, कि मनू कभी भी ये नहीं चाहता था, कि untouchables को Hindu society में जगह दी जाए, यानि कि untouchables के लिए Hindu society में किसी भी वरन में, चाहे वो ब्रहमा हो, चाहे वो क्षत्रिय हो, चाहे वो वैश्य हो, चाहे वो शूद्र हो, इन categories में से किसी भी category में, किसी भी वरन में untouchables के लिए कोई स्थान नहीं है, मनू ने ऐसा कहा है, ये कहना है Ambedkar का, that is why in his Samriti, he speaks of another category of people whom he calls वरन बाहियाज, वरन से बाहर के लोग, ये चारों जो वरन उन्होंने, ब्रहामनक्षत्रिय वैश्य और शूद्र जो डिविशन किया है, उस वरन से बाहर भी एक वरन उन्होंने रखा है, एक लोगों के category को रखा है, उसको भीमराव अंबेटकर कहते हैं कि मनू ने वरन बाहिये बताया है, इन लोगों कोई हीन, निमन लोग, हीन लोग, यानि के अंटचेबल, अचूत लोग बताया है, मनू ने ऐसा कहना है भीमराव अंबेटकर का, थस फोर अर्थोडोक्स हिंदू, इसलिए, फोर अ ट्रदिशनल हिंदू, उन्टचेबलिटी इस नोट कांट्रेरी तो मनू सम्रेथी, और यानि के मनू और अंटचेबलिटी उन दोनों में आपस में विरोधा भास नहीं है, और इसलिए, और इसलिए, दे आर अन्विलिग तो गिव इट अप, इसलिए, हिंदू लोग अन्टचेबलिटी को छोड़ना नहीं चाहते हैं, ऐसा मनना है, दोक्तर भीमराव अंबेटकर का, Now, डोक्तर भीमराव अंबेटकर discusses three kinds of prohibition in the Hindu society and these three types are number one, inter-dining, number two, inter-marriage, number three, physically touching a certain class of people. जोक्तर भीमराव अंबेटकर कहते हैं कि तीन प्रकार की चीज़ों से मना किया गया है, कि जो untouchables हैं, उनको तीन लेवल पर लोगों से mix-up होने से मना किया गया है, inter-dining, untouchables cannot dine with upper class people, ब्रहमन, वैशे, शूद्र, इनके साथ खाना, शेयर नहीं कर सकते हैं, untouchables, उनके खाने को नहीं चूँ सकते हैं, untouchables, ये मना ही है, एक मना ही तो ये है, दूसरी मना ही, inter-marriage, untouchables का बच्चा, किसी भी upper class, चाये वो ब्रहमन हो, चाये वो ख्षत्रिय हो, चाये वो वैशे शूद्रों, उनके बच्चों से, untouchables के बच्चों का शादी करने से मना ही है, they cannot, आज ये chapter मैंने आपको class में भी पढ़ाया था, और इसको मैं rewind कर रहा हूँ, इसको मैं दुबारा से पढ़ा रहा हूँ, कुछ sections इसको पढ़ाने से वंचित भी रह गए थे, lockdown से पहले, तो हमने देखा था कि, मैंने आपको class में ये भी बताया था, कि हरियाना सरकार एक मोटी amount उन बच्चों को gift के तोर पर देती है, जो intercast marriage करते हैं, इस untouchability को खतम करने के लिए सरकार ने ऐसी रिवस्ताएं की हैं, कि intercast marriage पर वो एक इनाम देती है, और वो एक मोटा इनाम है, तो class में हमने discussion इस पर किया था, intermarriage, untouchables, उनके बच्चों की शादी, untouchables की शादी, touchables में नहीं हो सकती है, यानि कि उपर की जुचातिया है, स्वरन कास हैं, जो उन में नहीं हो सकती है, तीसरी बात, physically touching a certain class of people, untouchable, जिसको गांधी ने बहुत address किया था इस issue को, महत्मा गांध करिये कहते हैं कि तीन लेवल पर अचूतों के साथ बुरा व्यावार किया जा रहा है, और उनको छूत लोगों के साथ, जिनको चुआ जा सकता है, touchables, so called, जिनको कहा जाए, वो उनके साथ खाना नहीं कहा सकते हैं, उनके साथ शादी नहीं कर सकते हैं, और physically touching से भी मना ही है while people are practicing the first two kinds of prohibition, they can't be convinced to give up the third one, जहां तक शादी की बात है, जहां तक इंटर डाइनिंग की बात है, लोग उसकी practice तो कर ही रहे हैं, और तीसरी बात जो मानवता की है, कि ऐसा कौन वेक्ती हो सकता है, जिसको छूने से ही मना ही हो, जबके हिंदू सोसाइटी में लोग इन तीन चीजों का विरोध कर रहे हैं, लोगों को चू तक नहीं रहे हैं, और in other words, we can't end untouchability without ending the caste system, this is firm belief in the mind of Dr. भीमराव अमबेटकर, Dr. भीमराव अमबेटकर के दिमाग में ये बात विश्चित है, कि बिना caste system को दूर किये, untouchability को दूर नहीं किया जा सकता है, आज हम जब इन च चीजों पर चर्चाएं करते हैं, तो भीमराव अमबेटकर ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा, कि कभी इंडिया से इन चीजों को दूर किया जा से, untouchability लगभग आखरी सांस ले रही है इंडिया में, और लगभग ये पुरानी विवस्ता दूर हो चूपी है, और ध धीरे-धीरे करके देखिएगा आप खास सिस्टम भी बहुत जल्दी दुनिया से खतम हो जाएगा